दोस्तो हमारे देश भारत को मंदरों का देश कहा जाता है यहां कई ऐसे मंदर हैं जो अपने अंदर कई रहस्यों को समेटे हुए ऐसा ही एक मंदर आसाम की राजधानी दीसपोर से थोड़ी दूरी पर बना हुआ है जिसे हम कमाख्या मंदर के नाम से जानते हैं कमाख्या मंदर देवी सती का मंदर है इस मंदर की सबसे हरान कर देने वाली बात यह है कि यहां दीवी की योनी की पूझा की जाती है चमतकारों से भरे इस मंदर में एक कुंड बना हुआ है जो हमेशा फूलों से ढखा रहता है कहा जाता है कि सकुंड से हमेशा ही पाने निकलता रहता है क्या है कमाख्या देवी मंदर के इस पानी का रहसे क्यों यहां देवी की योनी की पुजा की जाती है और आखर कमाख्या देवी मंदर को तांत्र को और अगोरियों का गड क्यों मना जाता है दोस्तों जानेंगे कई अन्य रहसिमई मंदरों का राज इस वीडियो में अन्द तक जरूर बने रहेगा कमाख्या देवी मंदर असम की राजधानी तीसपूर से लगबग साथ किलोमेटर दूर नील आंचल परवत पर देवी सती के सद्ध शक्तिपीट के रूप में मौजूद है इस मंदर को देश के 51 शक्तिपीटों में सबसे प्रसद्ध माना जाता है क्योंकि यहीं पर देवी भगवती की महा मुद्रा यानी की योनी कुंडिस्टिथ है इस शक्तिपीट का नाम कमाख्या यहां देवी सती की योनी करने के वज़़ से पड़ा है पौराने कथाओं के अनुसा देवी सती के पिता रिजापती दक्ष अपनी पुत्री सती और शिव के विवास से बिलकुल भी प्रसंद नहीं थे इसलिए उन्होंने इश्यावश एक पिशाल यग्य का आयोजिन किया था इस यग्य में दक्ष ने देवी सती और भगवान शंकर के अलावा प्रम्हांड के सभी देवी देवताओं को आमंत्रत किया था परन्तु फिर भी देवी सती भगवान शंकर से उस यग्य में जाने का हट करने लगे भगबान शंकर को पहले से ही अनुहूनी का ऐसास था इसलिए वो नहीं चाहते थे कि देवी स्वती उस यग्य में जाए लेकिन देवी के हट को देखते हुए बुलेनात ने हार मान कर उन्हें यग्य में जाने की अनुमती देदी कहा जाता है कि जैसे ही देवी सती यग्ये में पहुची उन्होंने अपने पिता से आमंत्र ना भेजने का कारण पूछा बदले में प्रजापती दक्ष क्रोध करने लगे और शंकर भगवान के लिए अप्षब्द बोलने लगे अपने पती का इस तरह से अपमान होता देख देवी सती को बहुत आगहात पहुचा और उन्होंने वहाँ मौजूद यग के हवनकुंड में कूद कर अपने प्राणों की आहूती दे दी भगवान शिव को जब इस बात का अभास हुआ तो वह यग्यस्तल पर पहुच गए और देवी सती के पार्थिव शरीर को अपनी गोद में उठा कर पूरे ब्रम्हंड में तांडव करने लगे जिसे संसार पर खत्रा मड़ राने लगा तब अगवान विश्णु ने सिष्टी को प्रलय से बचाने के लिए अपने सुदर्शन चकर को छोड़ दिया सुदर्शन चकर की वज़े से देवी सती का शरीर 51 टुकडों में कटकर अलग-अलग जगा पर गिर गया और जहाँ जहाँ भी धर्ती पर ये टुकड़े गिरे, वहाँ वहाँ एक-एक शक्ती पीठ का निर्मान हुआ जिसे हम देवी के 51 शक्ती पीठों के रूप में जानते हैं कमाख्या देवी मंदर उन सभी शक्ती पीठों का महा पीठ माना जाता है क्योंकि यहां पर देवी की योनी गिरी थी और इसी वज़ा से यहां देवी की योनी की पूजा की जाती है दोस्तो कमाख्या देवी मंदर को लेकर जो सबसे जादा रहसमई बात है वो यह है कि साल के तीन दिन पानी का रंग लाल हो जाता है इसके पीछे की वज़ा जानने के बाद आप इस सोच में पढ़ जाएंगे कि क्या यह सच में संभव है दरसल मानेता है कि यहां साल के तीन दिन माता को रसवला यानि की पीरियट्स होता है इस दौरान ब्रहमपुत्र नदी का पानी लाल हो जाता है और इन तीन दिनों तक मंदर के कापाट को बंद रखा जाता है इस दौरान मंदर से निकलने वाले इस लाल पानी को यहां भक्तों के बीच प्रसाद के रूप में पहटा जाता है वैसे आपको बता दें कि देवी की पीरियट्स वाली बात का कोई भी पौरानिक प्रमार तो नहीं है लेकिन ये भी एक सत्य है जो कोई भी इस बात पर यकीन नहीं करता है वो यहां आने के बाद इस पर यकीन करने लगता है कि देवी की खून की वजब से ही नदी का पानी लाल हो जाता है दोस्तो इस मंदर में एक खास तरह का प्रसाद भी मिलता है जो इसे बाकी मंदरों से अलग बनाता है दरसल यहां प्रसाद के रूप में भक्तों को लाल रंग का गीला कपड़ा दिया जाता है जिसे अंबु बाची बस्तुर कहते हैं का जाता है कि जब दीवी को रजस्वला होती है तब एक सफेद रंग का कपड़ा मंदर के अंदर बिछा दिया जाता है तीन दिन बाद जब मंदर के दरवाजे खोले जाते हैं अधर माता के रज धे खोंसे भीगा होता है बाद में इसी बस्त만 को भकतों में प्रसाद के रूप में बाटा जाता है इसे भकत घर लाकर अपने घर में ऊजा स्थान पर रख देते हैं का जाता है कि यह खपड़ा जिसकिसी के भी पास रहता है माता भगबती उसके सारे कश्टों को हर लेती है दोस्तो रस्वला के इन तीन दिनों में यहां अम्बु बाची मेले का आयोजन क्या जाता है इस मंदर के पास इस्तित भूत नाच शम्शान में तंत्र मंदर की साधनाय होती है इस दोरान बड़ी संक्या में महिला तंत्रिकों की भी मौजूद की होती है इन साधनाओं के लिए कमाख्या मंदर दुनिया भर में प्रसद्ध है कमाख्या मंदर लोगों को यह दिखाता है कि माता अपने हर रूप में पूजनी है ठीक इस तरह स्त्रियों का भी या रूप छोटा नहीं होता स्त्रियों के इस रूप की वज़त से ही यह दुनिया आगे बढ़ रही है उमीद है आपको आज की ये वीडियो पसंद आई होगी अगर हाँ तो इस वीडियो को लाइक करें और इस तरह के और भी अमेजिंग और इंट्रस्टिंग वीडियो देखते रहने के लिए चैनल को जरूर सब्सक्राइब करने है थैंक्स पर पौचे